तो ये है मेरे पास Vivo V25 Pro। आज की इस वीडियो में बात करूंगा इसके Top 10 Hidden Features के बारे में। काफ़ी सारे यूनिक फीचर्स है और आप अपने फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और भाई एनिमेशंस इसमें आप क्रिएट कर सकते हो। और कई सारी चीज़ें मैंने आपको ऐसी बताई जो आपने इस वीडियो से पहले नहीं देखी होगी। अगर आपने इसको बाय कर लिया है तो भी आप वीडियो देख सकते हो और बाय करने का प्लान कर रहे हो या करने वाले हो तो भाई दोनों केस में आपकी वीडियो काम की है। तो वीडियो लास्ट तक देखना। Top 10 Hidden Features मैंने आपको इस वीडियो में बताएं जिससे आपके फ़ोन काफ़ी ज़्यादा यूनिक होने वाला है। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सो जो सबसे पहला फीचर है वो है 64 मेगापिक्सल कैमरा ऑन करने के लिए। जनरली 64 मेगापिक्सल आता है बट इसको आपको इनेबल करना पड़ता है। तो सिंपली क्या कीजिए, सबसे पहले मैं आपको नॉर्मल फोटो दिखाता हूँ कि जो नॉर्मल कैमरा है उससे जब आप फोटो लेते हो तो उसमें और 64 में क्या फ़र्क है। तो अभी आपको मैं नॉर्मल की फोटो जूम करके दिखा रहा हूँ तो इसमें जूम कम हो रहा है, इतना ही हो रहा है, साथ ही साथ डिटेल भी उतनी ज़्यादा नहीं है। अब मैं आपको 64 मेगापिक्सल ऑन करके बताता हूँ। इसको ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपके फ़ोन के जब कैमरा ओपन करोगे तो सबसे लास्ट में आपको मोर ऑप्शन मिलेगा, उसमें सबसे पहले नंबर पे आपको 64 मेगापिक्सल मिलेगा। इसको ऑन कीजिए। Then आप जैसे ही फोटो क्लिक करोगे तो आपने पहले फोटो देखी थी, अब इस फोटो में आप देखो जब मैं इसमें जूम कर रहा हूँ तो भाई जो ज़्यादा जूम हो रहा है, प्लस बैक में आप देखो टेक्सचर एक एक डिटेल यहाँ पे इसने कैप्चर की है। तो 64 मेगापिक्सल में लेयर ऐड हो जाती है और जूम वगैरह ज़्यादा होता है, डिटेल भी ज़्यादा आती है। तो भाई ये काम की चीज़ है, जब भी आप फोटो लो बड़ी पिक्सल साइज़ पे लीजिए। दूसरा जो फीचर है वो है यहाँ पर bokeh flare portrait. So bokeh flare portrait क्या होता है, जब आप फोटोज़ में पोर्ट्रेट मोड में जाओगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा एफ एक्स करके। इसमें आपको अलग-अलग फिल्टर्स मिलेंगे, जैसे हार्ट्स के, स्टार्स के, फ्लावर के, और इसमें काफ़ी सारे फीचर हैं। इसको आप ऑन करके जब फोटो लोगे और ऊपर आपको एक स्लाइडर मिलेगा जो अपर्चर वैल्यू सेट करता है, तो भाई इसमें काफ़ी तगड़े तगड़े फोटो आने वाले हैं। जो नॉर्मल बैकग्राउंड ब्लर होता है उससे काफ़ी ज़्यादा यूनिक, काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश और काफ़ी ज़्यादा डिटेल वाली फोटोज़ आपको मिलेगी। कुछ सैंपल मैंने इसमें जो लिए थे मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि जो बैकग्राउंड में छोटी छोटी वाइट वाइट लाइट्स होती है वो उसको क्या कन्वर्ट करता है। यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखाऊँ, आप देखोगे भाई यहाँ पे हार्ट का शेप ले लिया है, पीछे की जो वाइट लाइट थी, और कहीं कहीं पर फ्लावर भी क्रिएट करता है। जब आप फ्लावर वाला फिल्टर ऑप्शन इनेबल करोगे तो बैक कैमरे में मतलब जो बैकग्राउंड रहेगा उसमें आपको ये फ्लावर क्रिएट करके दे देगा। जो वाइट वाइट जगह होती है ना लाइट पासिंग के लिए, भाई काफ़ी तगड़ा फीचर लगता है मुझे ये जनरली। और इसमें आप अलग अलग जब रात में फ़ोटो लोगे ना और बढ़िया फोटोज़ आएगी। तो ये मुझे पर्सनली काफ़ी सही लगा है और आप यूज़ करोगे आपको पता चलेगा। अब चलते हैं यहाँ पर तीसरे फीचर की तरफ। जो तीसरा फीचर है वो है multi user mode. Multi user mode में जनरली क्या होता है, अभी आप देखिए ये मेरा फ़ोन है, अभी मैंने इस पर फिंगरप्रिंट अनलॉक भी लगा रखा है और इसमें मेरी काफ़ी सारी फोटोज़ वीडियोज़ जो मैंने कैमरा टेस्ट किया था चैनल पे जो देख सकते हो, इसकी सारी फोटो आपको यहाँ पर दिखेगी। अब मुझे क्या करना है, किसी को फ़ोन देना है, सिंपली ऊपर गए, नीचे विंडो की, यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल वाला आइकॉन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एड यूज़र और एड गेस्ट करने का मौका मिलेगा। एड गेस्ट पे मैंने क्लिक किया, अब ये मेरा फ़ोन को पूरा स्विच कर रहा है और एक नई विंडो में ला रहा है।
और इसमें ना फोटो रहेगी, ना कॉन्टैक्ट रहेगा, ना कुछ। इवन जो स्क्रीन लॉक था, फिंगरप्रिंट था, वो भी नहीं भाई, पूरा सेम फ़ोन नया हो गया है, किसी को भी, भी हैंडल कर दूंगा कुछ भी नहीं होगा। ये देखो आपको फिंगरप्रिंट भी दिखा दूँ, कोई फिंगरप्रिंट नहीं है, लेकिन हाँ मेरा डेटा वहीं का वहीं है। अभी आपको फोटो दिखाता हूँ, फोटो में कुछ भी नहीं है हाँ, लेकिन जैसे ही मैं अपना ऑनर वाले मोड में जाता हूँ, ऑनर पर क्लिक करूँगा और मेरा पूरा का पूरा डेटा, इवन मेरा जो फिंगरप्रिंट था, जो मेरा पैटर्न था, वो भी वापस आ जाएगा सेम समय पर। और इस वीडियो में कोई भी कट नहीं है, कोई एडिटिंग नहीं है भाई, पूरा एज it is वापस आ जाएगा। बिंदास आप किसी को भी फ़ोन दे सकते हो। सो जो चौथा फीचर है वो है डायनेमिक इफेक्ट्स है। यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट एनिमेशन और कई सारे एनिमेशंस आप ऐड कर सकते हो, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वगैरह से रिलेटेड या चार्जिंग एनिमेशन। तो आपको सिंपली डायनेमिक इफेक्ट में जाना है सेटिंग में, आपको यहाँ पर कई सारे इफेक्ट देखेंगे, जैसे आपको कैमरा एप्लीकेशन ओपन करते हो, फ़ोन एप्लीकेशन ओपन करते हो, तो क्या एनिमेशन से वो दिखता है जाते हुए या आते हुए, या आप वहाँ भी चेंज कर सकते हो। इसके लिए सिंपली डायनेमिक इफेक्ट में जाओ, अलग अलग आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। होम स्क्रीन ट्रांजिशन नाम से ये रहेगा। देखिए यहाँ पर कितना अच्छा लग रहा है। ओपन वगैरह करोगे ना आप ये, तो आपको एक एनिमेशन जो दिखेगा वो काफ़ी अच्छा दिखेगा, जिससे थोड़ा सा लुक में, मतलब जब आप चलाते हो तो यूआई में काफ़ी चेंजेस आता है। पर्सनली मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया है। इसमें कुछ और भी ऑप्शन है, जैसे फिंगरप्रिंट का आइकन आपको चेंज करना है कि जब आप फिंगरप्रिंट प्रेस करें या उसका आइकन कैसा आएगा स्क्रीन पर, तो यहाँ पर आप अलग अलग फिल्टर या अलग अलग ऑप्शन लगा कर देख लो। देन इसको यहाँ पे सिंपली अप्लाई करना है, कुछ भी नहीं करना है। इस पर क्लिक किया, सिंपल अप्लाई किया, और जैसे आप बंद चालू करोगे तो यहाँ पर आपको ये चेंजेस देखने को मिल जाएगा। और इसका फिंगरप्रिंट भाई काफ़ी क्विक है, अच्छा मुझे रिस्पॉन्स मिला है। और यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट जो आपका आप चार्जिंग पे प्लग लगाओगे तो क्या होनी है, एनिमेशन आना चाहिए, वो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। अलग अलग एनिमेशन है, अभी चार्जिंग पे नहीं लगा रहा हूँ तो दिख जाता वरना। और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट दबाने के बाद क्या एनिमेशन आना है वो भी आप इसमें सेट कर सकते हो। तो आपके फ़ोन को आप काफ़ी अच्छा यूनिक बना सकते हो, आपको यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। जनरल नॉर्मल अगर यूज़ कर रहे हैं उससे तो काफ़ी ज़्यादा बेटर होता है ये। और आपकी जब लॉक स्क्रीन मतलब आप लॉक करोगे तो क्या एनिमेशन आता है वो भी आप चेक कर सकते हो। जैसे मैंने ऊपर से नीचे की साइड रखा है, अभी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, आप ध्यान से देखेंगे तो ऊपर से नीचे की साइड आएगा ये। तो भाई इस तरह के आप चेंजेस कर सकते हो, अच्छा फीचर है। अब चलते हैं पर पांचवें फीचर की तरफ जो है डॉक्यूमेंट मोड। इसमें आपको कैमरे में जाना है, सबसे आखिरी में आपको मोर ऑप्शन मिलेगा। मोर में आप डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करो। अब इस ऑप्शन के थ्रू जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो बॉक्स रखा है, बहुत सारी चीज़ें रखी हुई है, पर इसमें से मुझे सिर्फ टेक्स्ट टेक्स्ट चाहिए। यहाँ जिस पे टेक्स्ट लिखा वो चीज़ सिंपल बस मुझे क्लिक करना है, फोटो ये ऑटोमेटिक उस जगह में से सिर्फ टेक्स्ट वाली चीज़ मुझे उठा कर दे देगा और स्कैन करके दे देगा, जिससे यहाँ पर जो डिटेल है, जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर देखोगे ना आप सिर्फ बॉक्स के जो कंटेंट थे जहाँ पर लिखा हुआ था सिर्फ उसने ये पिक किया है, तो ये भाई काफ़ी अच्छी चीज़ है। आप इससे ना जो स्टडी करते हैं, जो स्टूडेंट होंगे या जो ऑफिस वर्क करते हैं, ये उनके काफ़ी ज़्यादा काम की चीज़ है। सिंपली फ़ोटो क्लिक किया, कोई थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं और क्वालिटी भी अच्छी आएगी स्कैन कॉपी जैसी। ये मुझे पर्सनली सही लगा है, आप भी यूज़ कर सकते हो। जब आप यूज़ करो तो कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये फीचर कैसा लगा।
मुझे पर्सनली सही लगा, इसलिए मैंने आपके साथ रिकमेंड कर दिया। चलते हैं यहाँ पर छठे फीचर की तरफ। जो छठा फीचर है वो है व्लॉग मूवी मोड। इसको आप सिंपली वापस मोर एप्लीकेशन में आओ, कैमरा में आपको यहाँ पर व्लॉग मूवी वाला मिलेगा। इसमें क्या है, प्रीसेट्स है कुछ, जैसे जो लोग व्लॉग बनाते हैं, जो वीडियो एडिट करते हैं, तो यहाँ पर अलग अलग आपको मोड मिल जाएंगे, प्रीसेट्स मिल जाएंगे जनरली जिसको बोलते हैं। ऑलरेडी इसमें फ्रेम सेट है, बस आपको अपने वीडियो वहाँ पर पुट करना है, देन ये आपको एक वीडियो पूरा क्रिएट करके देगा। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे नाइट मोड वाला है, यहाँ पर 3.5 सेकंड, 3.6 सेकंड के अलग अलग प्रीसेट है। इन पर आप क्लिक करोगे, अपना वीडियो रिकॉर्ड करके इस पर रख दो, ऑटोमेटिक ये पूरा स्लाइड बनाएगा, वीडियो कन्वर्ट करके दे देगा। ये अच्छा फीचर है जिनको क्विक वीडियो एडिट करना है। सेवन जो फीचर वो है रैम एक्सपेंशन। इसमें आपको रैम बढ़ाने का भी ऑप्शन मिलता है। एट जी बी इंटरनल है, एट जी बी और बढ़ा सकते हो। सिंपली सेटिंग में जाओ, रैम एंड स्टोरेज स्पेस का आपको ऑप्शन मिलेगा, इसमें जाओ, सबसे ऊपर आपको रैम लिखा हुआ दिखेगा, उस पर क्लिक करो और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन है एक्सटेंड रैम, इसको आप ऑन कर दो। हाँ, अगर आपके फ़ोन में ऑलरेडी ऑन रहे तो फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना, ऑटोमेटिक ये कन्वर्ट कर देगा। सो एट प्लस एट यानी सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, और five point three seven G B used है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक बार रीस्टार्ट होगा फ़ोन, ऑटोमेटिक ये इनेबल हो जाएगा। तो भाई रैम एक्सपेंशन का भी फीचर अच्छा लगा है मुझे। अब यहाँ पर चलता है हम एट फीचर की तरफ। ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल फीचर है भाई, फेस ब्यूटी ऑन करने का वीडियो कॉल्स में। सेटिंग में जाओ, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी से रिलेटेड। यहाँ पर आप देखोगे थोड़ा सा नीचे सर्च करना है शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी। इसमें आप नीचे आप कहीं पे देखोगे तो face beauty for video calls लिखा हुआ है। इसमें आपको अलग अलग एप्लीकेशन मिलेगी जो सपोर्ट करती है। मोर एप्लीकेशन में जाओगे जैसे व्हाट्सअप, फेसबुक, मैसेंजर, इनमें अभी मेरे पास इंस्टॉल नहीं वरना दिखा देता। इनमें आप वीडियो कॉल पे ब्यूटी भी अप्लाई कर सकते हो। ये काफ़ी ज़्यादा लोगों की प्रॉब्लम है, मेरे पास कई मैंने कमेंट्स भी देखी भाई, सो उनके लिए सॉल्यूशन है। तो जो नाइन्थ फीचर है वो है सिंगल हैंड यूज़ करने के लिए। अगर आपको फ़ोन चाहिए, जैसे ये बड़ा फ़ोन है 6.6 इंचेस के आसपास डिस्प्ले, तो मुझे दूसरा हाथ यूज़ करना पड़ता है विंडो नीचे लाने के लिए। तो भाई मुझे सिंगल हैंड यूज़ करना है, क्या करना है, सिंपल ऊपर से जाऊँगा, नोटिफिकेशन विंडो में लाऊंगा नीचे, यहाँ पर लिखा है मिनी स्क्रीन मोड, इसको ऑन करूँ और यहाँ पर आप देखो भाई यहाँ पर करीब करीब पाँच इंच की डिस्प्ले बन गई और सिंगल हैंड यूज़ कर सकता हूँ। और, और, और वन वन हैंडेड में और नोटिफिकेशन बार को नीचे ला सकता हूँ और सिंपली यूज़ कर सकता हूँ। एप्लीकेशन वगैरह भी इजीली ओपन हो जाती है, बैक वगैरह भी आप कर पाओगे। और ये जो लेआउट इतना बना है ना, इसको भी आप और छोटा भी कर सकते हो। सिंपली लास्ट में आपको ऑप्शन दिख रहा है कोने पे, इसको आप क्लिक करो और अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हो। भाई सही लगा है फीचर सिंगल हैंड यूज़ करने के लिए। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, और अभी तक कौन सा अच्छा लगा फीचर वो भी कमेंट करके जरूर बताना। सो जो टेंथ और लास्ट फीचर है वो है ईजी शेयर। यहाँ पर वीवो की खुद की एक एप्लीकेशन है ईजी शेयर, जिसे आप डेटा पूरा का पूरा क्लोन कर सकते हो। यहाँ पर आपको दो फीचर मिलेंगे, फाइल ट्रांसफर, फ़ोन क्लोन। इस पर आप क्लिक करो, यहाँ पर ओल्ड और न्यू का ऑप्शन मिलेगा, मतलब कौन सा फ़ोन नया है, कौन सा नया पुराना है। नया वाले पे नए पे क्लिक करो, पुराने वाले पे पुराना। यहाँ पर आपको ऑप्शन देगा एंड्रॉइड या आईओएस।
उस पर क्लिक कर लो और जो दूसरा फ़ोन आपका नया है उसमें स्कैनर आ जा स्कैन आ जाएगा, इसके अंदर आप स्कैन कर सकते हो और आपका फ़ोन पूरा का पूरा ट्रांसफ़र हो जाएगा, फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट, डॉक्यूमेंट, हर एक चीज़। तो भाई ये मुझे पर्सनली काफ़ी सही लगा है। आपको कैसा लगा है और आप इससे डाटा ट्रांसफ़र कर पाए नहीं कर पाए, नहीं कर पाए तो कमेंट करके जरूर बताना। एक डेडिकेटेड वीडियो दे दूंगा इस पर, और कौन सा फीचर आपको समझ नहीं आया उसको अगर डिटेल में जानना है तो भी वीडियो दे दूंगा। सो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, पसंद आया तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। कैमरा टेस्ट, अनबॉक्सिंग रिव्यू चैनल पर ऑलरेडी है Vivo V25 Pro का। कैमरा कंपैरिजन अदर ब्रांड से आएंगे और जिससे आप कमेंट ज़्यादा करेंगे उसका भी मैं आपको कंपैरिजन लाकर देने वाला हूँ। और काफ़ी सारे कैमरा टेस्ट अनबॉक्सिंग मैं इस चैनल पर लाता हूँ, तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so much for watching, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।